गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं रेखा शर्मा आपकी BSc part first semester first paper third physical chemistry की ऑनलाइन क्लास ले रही हूँ। आज के इस लेक्चर में हम हमारी यूनिट कंप्यूटर्स के टॉपिक इनपुट डिवाइसेस को डिस्कस करेंगे। इनपुट डिवाइसेस या इनपुट युक्तियाँ वे सभी उपकरण हैं जो कि कंप्यूटर को डेटा या कमांड देने के काम आते हैं। मुख्य इनपुट डिवाइस हैं कीबोर्ड और माउस सिस्टम। कीबोर्ड कंप्यूटर की मुख्य इनपुट डिवाइस है, जिसके द्वारा कि समस्त सूचनाएँ और निर्देश यानी कमांड्स कंप्यूटर में लिखे जाते हैं या फीड किए जाते हैं। कीबोर्ड के बटनों में यह विशेषता होती है कि अगर हम किसी बटन को कुछ समय तक दबाए रखें तो वह स्वयं को दोहराता है या रिपीट करता है। कीबोर्ड एक केबल के द्वारा कंप्यूटर से जुड़ा होता है, जिसका एक सिरा कीबोर्ड और दूसरा सिरा सीपीयू के पीछे लगे एक सॉकेट के अंदर लगाया जाता है। टाइपराइटर की अपेक्षा कीबोर्ड के अंदर कई अतिरिक्त कुंजियाँ या कीज़ होती हैं, जिससे अनेक प्रकार के कार्य किए जा सकते हैं। कीबोर्ड के सबसे ऊपरी दाहिनी ओर यानी राइट साइड में तीन रोशनी देने वाले इंडिकेटर लगे होते हैं, जो कि कैप्स लॉक, न्यूमेरिकल लॉक और स्क्रॉल लॉक कुंजियों की वर्तमान स्थिति को दर्शाते रहते हैं। कीबोर्ड एक टाइपराइटर की भांति कार्य करता है। वर्तमान समय में निम्न प्रकार के कीबोर्ड मार्केट में अधिक प्रचलन में है: P C X T keyboard, P C A T keyboard, P S oblique two keyboard और एप्पल कीबोर्ड। चित्र के अंदर एक प्रारूपिक कीबोर्ड दिखाया गया है। कंप्यूटर के कीबोर्ड पर उपस्थित सभी कीज़ को छह समूहों के अंदर बांटा जा सकता है। नंबर वन, नंबर कीज़, जो संख्या में दस होती हैं और नीचे दिए गए अंक उन पर अंकित होते हैं। ये कीबोर्ड के में ऊपर की ओर होती हैं। One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine और जीरो जो नंबर हैं उन पर अंकित होते हैं। अल्फ़ाबेट कीज़ संख्या में छः होती हैं और ए से जेड तक के सभी वर्ण एक एक कर इन कीज़ के ऊपर अंकित होते हैं। ये कुंजियाँ या कीज़ कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर दोनों ही प्रकार के लेटर्स को प्रिंट करने के काम आती हैं और टाइपराइटर के क्रमानुसार ये कीज़ कंप्यूटर के कीबोर्ड पर भी व्यवस्थित रहती हैं।
इस चित्र में इन अल्फ़ाबेट कीज़ के स्पेशल ऑर्डर को दिखाया गया है। फ़ंक्शन कीज़ संख्या में 12 होती हैं और इनके ऊपर F1, F2, F3 से लेकर F12 अंकित होता है। अलग अलग सॉफ्टवेयर में इन कुंजियों का कार्य भी भिन्न भिन्न होता है। एडिटिंग कीज़ संख्या में अनेक होती हैं और इनका कार्य टाइप किए गए मैटर को एडिट करना है। एडिटिंग कीज़ और उनके कार्य इस प्रकार होते हैं। अपर हेड की जिसमें कर्सर को एक लाइन ऊपर की ओर ले जाया जाता है। डाउन हेड की जिससे कर्सर को एक लाइन नीचे की ओर ले जाया जा सकता है। राइट हेड की कर्सर को एक अक्षर दाईं तरफ़ ले जाने का कार्य करती है, जबकि लेफ़्ट हेड की कर्सर को एक अक्षर बाईं तरफ़ ले जाने के काम आती है। पी ए अप की कर्सर को एक पेज ऊपर की ओर ले जाती है, जबकि पी ए डी एन की कर्सर को एक पेज नीचे की तरफ़ ले जाने का कार्य करती है। होम की कर्सर को स्क्रीन के प्रारंभ की ओर ले जाती है। एंड की कर्सर को स्क्रीन के अंत में ले जाती है। बैकस्पेस की स्क्रीन पर से एक एक अक्षर को डिलीट करते हुए कर्सर को लेफ़्ट यानी बाईं ओर ले जाती है। स्पेस बार की बोर्ड की सबसे लंबी की है, जिसका उपयोग एक वर्ड जितना रिक्त स्थान छोड़ने के लिए किया जाता है। डी ई एल यानी डिलीट की कर्सर के ऊपर उपस्थित अक्षरों को मिटाने का कार्य करती है। इंसर्ट की का उपयोग किन्हीं दो अक्षरों के बीच कुछ और अक्षर टाइप करने में किया जाता है और इसी प्रकार टैब की के द्वारा कर्सर को दाईं और बाईं ओर ले जाया जाता है। कंट्रोल कीज कंप्यूटर के इनपुट, आउटपुट और संसाधन के कार्य को कंट्रोल करने के उपयोग में लाई जाती हैं और इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट कीज निम्न प्रकार से होती हैं। एंटर या रिटर्न की जो है कंप्यूटर के निर्देशों के निष्पादन का कार्य करती है। शिफ्ट की सामान्यतः दो प्रकार की होती हैं और ये अल्फ़ाबेट की से कैपिटल लेटर प्रिंट करने के काम आती हैं और जिन कीज़ पर दो चिन्ह लिखे होते हैं उनसे ऊपर वाले साइन को प्रिंट करने में इनका उपयोग होता है। ई एस सी या एस्केप की के द्वारा कंप्यूटर के द्वारा संपन्न विभिन्न कार्यों को मेमोरी के अंदर भंडारित यानी स्टोर किया जाता है। पॉज की कंप्यूटर को प्रोसेसिंग के दौरान अस्थायी रूप से रोकने का कार्य करती है।
एन यू एम लॉक यानी न्यूमेरिकल लॉक की की सहायता से एंडिंग कीज़ को नंबर कीज़ की तरह उपयोग में लाया जा सकता है। कैप्स लॉक की की सहायता से बिना शिफ्ट दबाए अल्फ़ाबेट की से कैपिटल लेटर प्राप्त किए जा सकते हैं। सी टी आर एल यानी कंट्रोल की का कोई विशेष स्वतंत्र कार्य नहीं होता, किंतु जब इसका उपयोग अन्य कीज़, विशेषकर अल्फ़ाबेट कीज़ के साथ किया जाता है तो यह कोई कार्य संपन्न करती है। सिंबल कीज़ के द्वारा विशेष प्रकार के सिंबल जो कि नीचे दिखाए गए हैं, टाइप किए जा सकते हैं। सभी कीज़ को संक्षेप में निम्न प्रकार लिख सकते हैं। न्यूमेरिक की ज़ीरो से नौ तक की समस्त कीज़ जो हैं वो न्यूमेरिक कीज़ कहलाती हैं। फ़ंक्शन कीज़ सभी लॉजिकल चिन्हों वाली कीज़ इस श्रेणी में आती हैं। अल्फ़ाबेटिकल की समस्त ए टू जेड तक की कीज़ को अल्फ़ाबेटिकल कीज़ कहा जाता है। अर्थमेटिक साइन की plus, minus, equal to, at the rate इत्यादि कीज़ अर्थमेटिक कीज़ कहलाती हैं। Special key, for example enter key, control key, escape key, shift key, alter key, insert scroll lock, pause, print screen इत्यादि कीज़ स्पेशल कीज़ कहलाती हैं। उदाहरणार्थ कंट्रोल प्लस ए का मतलब सभी फाइलों को सेलेक्ट करना है। लॉजिकल साइन की F1 से F2 function की कहलाती हैं। माउस कीबोर्ड के समान माउस भी एक इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग कंप्यूटर को निर्देश यानी कमांड देने में किया जाता है। यह केबल की सहायता से कंप्यूटर के सीपीयू से जुड़ा होता है। एक तीर के चिन्ह यानी पॉइंटर स्क्रीन के ऊपर होता है जिसे माउस पॉइंटर या कर्सर कहा जाता है, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। माउस को एक समतल सतह, विशेष रूप से माउस पैड के ऊपर रखकर हाथ से इधर-उधर सरकाया जाता है, जिससे कि कर्सर पर कर्सर स्क्रीन के ऊपर इधर-उधर सरकता रहता है। माउस के द्वारा कर्सर के निशान को कंप्यूटर स्क्रीन पर कहीं भी ले जाया जा सकता है और कार्य संपन्न करने के लिए माउस के बटन को प्रेस किया जाता है।
कुछ कार्य करने के लिए माउस के बटन को शीघ्रता से दो बार क्लिक करते हैं। माउस के उपयोग से अनेक कार्य बहुत सरलता से किए जा सकते हैं, विशेषकर ग्राफिक्स के कार्य में इसका उपयोग बहुत अधिक होता है। सामान्यतः माउस के अंदर दो या तीन बटन होते हैं, किंतु अधिकतर प्रोग्राम्स में केवल बाएँ बटन यानी लेफ्ट बटन्स का ही उपयोग होता है। कीबोर्ड के माध्यम से जो कार्य नहीं किए जा सकते वे माउस के द्वारा आसानी से किए जा सकते हैं, जैसे गोला यानी सर्कल बनाना इत्यादि। सन 1977 में स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी के साइंटिस्ट डगलस सी इंजेलवर्ट में इसका आविष्कार किया था। पहले इसे पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से जाना जाता था। माउस चार प्रकार के होते हैं, mechanical mouse, optical mouse, bus mouse और सीरियल माउस। OMR या ऑप्टिकल मार्क रीडर, यह बारकोड रीडर के समान है, जिसमें प्रिपेयर्ड फॉर्म्स पर मार्क स्कैन करने के लिए इंफ्रारेड यानी आईआर प्रकाश का उपयोग किया जाता है। जैसे बहुविकल्पी यानी मल्टीपल चॉइस जो एग्ज़ाम्स के उत्तर पत्रक या लॉटरी टिकट हैं उनमें भी ओएमआर का उपयोग किया जाता है। इंफ्रारेड जब रिफ्लेक्ट होती है तो यह एक मार्क को स्कैन करता है। आजकल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में इसका उपयोग आंसर शीट्स को जांचने में किया जाता है। परीक्षार्थी या कैंडिडेट्स पेंसिल या बॉल पेन से ओएमआर शीट के गोलों को काला कर देते हैं और जब इन आंसर शीट्स को जांचा जाता है तो उन पर आईआर यानी इंफ्रारेड प्रकाश डालते हैं, जिससे ओएमआर शीट में काले किए गए गोले से प्रकाश रिफ्लेक्ट हो जाता है और यदि सही उत्तर वाला गोला भरा है तो अंक दे दिए जाते हैं। यह डेटा के बड़ी मात्रा को इनपुट करने की एक बहुत तेज और शुद्ध विधि प्रदान करता है। लाभ, साधारण डेटा को यह बड़ी मात्रा में इनपुट करने का एक तीव्र और परिशुद्ध तरीका है, एक्यूरेट मेथड है। जबकि हानि क्या है इससे, यह साधारण डेटा और सीमित डेटा को ही पकड़ता है। एम आई सी आर यानी magnetic ink character recognition. M I C R में मानव और मशीन द्वारा समझी जा सकने वाली प्रणाली की सहायता से इनपुट किए जाने वाले डेटा को एक सामान्य कागज़ के ऊपर लिखा जाता है। इसमें अक्षरों को लिखने के लिए एक विशेष प्रकार के प्रिंटिंग फॉन्ट काम में लिए जाते हैं।
इस फॉन्ट में प्रत्येक अक्षर खड़ी लकीरों से बना होता है। ये अक्षर चुंबकीय पदार्थ युक्त यानी आयरन ऑक्साइड युक्त एक विशेष प्रकार की इंक से लिखे जाते हैं। जब कोई अक्षर पढ़ा जाता है तो उसे एम आई सी आर के रीडिंग हेड के नीचे से गुजारा जाता है, जो कि बड़े और छोटे अंतराल को क्रमशः एक बिट और ज़ीरो बिट के रूप में पढ़ता है। मुख्य रूप से यह विधि बैंकों के अंदर यूज़ होती है। बैंकों के चेक के निचले हिस्से पर प्रिंटेड डाटा को एम आई सी आर के रूप में लिखा जाता है, जो ये बैंक की कोड संख्या, ग्राहक खाता क्रमांक और चेक की राशि को दर्शाता है। एम आई सी आर के लाभ, इसके द्वारा चेक की पूरी जानकारी तुरंत प्राप्त हो जाती है। इस एम आई सी आर में तैयार किए गए डेटा को मशीन और मानव दोनों ही अच्छे ढंग से पढ़ सकते हैं। इसके अंदर डाटा इनपुट की गति अधिक होती है और साथ ही चेक का निपटारा भी जल्दी होता है। ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर या ओ सी आर में डाटा लिखने के लिए अक्षरों का एक स्टैंडर्ड सेट होता है जो मानव और मशीन के द्वारा पढ़ा जा सकता है। ओ सी आर के द्वारा डाटा पढ़ने का कार्य लाइट स्कैनिंग मेथड के द्वारा किया जाता है, जिसमें प्रत्येक अक्षर को एक लाइट सोर्स से प्रकाशित किया जाता है और उसके रिफ्लेक्शन को ओ सी आर में नीचे की ओर रखी फोटो संवेदनशील प्लेट यानी फोटो सेंसिटिव प्लेट के ऊपर प्राप्त करके उस डेटा को पढ़ा जाता है। ओ सी आर में डेटा लिखने के लिए अक्षरों के अनेक स्टैंडर्ड सेट होते हैं, जिनमें हम सरलता से लिखा जाने वाला सेट को काम में लेते हैं। ओ सी आर प्रणाली हाथ से लिखे गए को भी आसानी से पढ़ सकती है। ओ सी आर यानी ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर के क्या लाभ हैं? इनमें बार-बार डेटा तैयार करने की कोई आवश्यकता नहीं होती और साथ ही हस्तलिखित या टाइप किया हुआ डेटा भी यह प्रणाली आसानी से पढ़ सकती है। ओ सी आर की हानियाँ, ये एक अत्यधिक महंगी प्रणाली है और इसमें कुछ विशेष प्रकार के फॉन्ट का ही उपयोग होता है। Thank you.